Good morning. तो हम indian polity में बात कर रहे थे यहाँ पे राज्यपाल के पद की, कि राज्यपाल के पद की क्या शक्तियाँ हैं, क्या योग्यताएँ हैं। तो हमने यहाँ पे लास्ट लेक्चर में बात की थी कि राज्यपाल की जो शक्तियाँ हैं उन्हें हम चार भागों में बांटते हैं। कार्यकारी शक्ति, कार्यकारी शक्तियाँ वो होती है जो सरकार में जहाँ पे विभिन्न पदों पर राज्यपाल के द्वारा नियुक्ति की जाती है, जैसे एक सौ चौंसठ में सीएम और मंत्रियों की नियुक्ति, ठीक है। हालांकि ये जो शक्तियां हैं ये मुख्यमंत्री की सलाह पे ही कार्य में लेता है राज्यपाल। एक सौ पैंसठ आर्टिकल में महाअधिवक्ता की नियुक्ति। एक सौ सड़सठ में राज्यपाल सीएम से परामर्श लेता है, जानकारी लेता है राज्य के प्रशासन के संदर्भ में। आर्टिकल तीन सौ छप्पन में यहाँ पे संविधान में जब प्रेसिडेंट शासन लग जाता है, राष्ट्रपति शासन लग जाता है, तब गवर्नर एक अभिकर्ता के रूप में, एक एजेंट के रूप में कार्य करता है राज्य में। और आर्टिकल दो सौ तैंतालीस में यहाँ राज्य निर्वाचन आयुक्त को नियुक्त करता है, राज्य वित्त आयोग के अध्यक्ष को नियुक्त करता है और साथ में rpsc के सदस्यों को और अध्यक्षों को यहाँ पे नियुक्त करता है। पर rpsc के सदस्य और नियुक्त यहाँ पे राष्ट्रपति के द्वारा ही हटाए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये जो शक्तियाँ हैं ये नियुक्ति से संबंधित है। विधायी शक्तियों से मतलब है कि विधानसभा में राज्यपाल के पास क्या-क्या पावर है। तो यहाँ पर एक बटा छः सदस्यों को विधान परिषद में नियुक्ति का इनका प्रावधान है राज्यपाल के द्वारा, अगर कहीं पे विधान परिषद हो तो, जैसे राजस्थान में तो नहीं है, ठीक है। इसके अलावा आर्टिकल एक सौ चौहत्तर कहता है ये सत्र को स्टार्ट कर सकते हैं, एंड कर सकते हैं और विघटित करते हैं, ठीक है। ये शक्तियाँ हैं इनके पास। संसद के, ओ सॉरी, विधानसभा के प्रथम सत्र को चुनाव के बाद जब पहली बार विधानसभा में सारे एमएलए आते हैं तो उसे संबोधन यहाँ पे रा-, राज्यपाल करते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि कोई एमएलए है, दल बदल के कारण उसकी योग्यता पे सवाल उठ गया है, तो वहाँ पे राज्यपाल राज्य निर्वाचन आयोग से परामर्श करते हैं और फिर निर्णय लिया जाता है। ये है आर्टिकल एक सौ बानवे। तो ये है विधायी शक्तियाँ। न्यायिक शक्तियों में जो न्यायालय के द्वारा दंड प्राप्त अधिकारी हैं, पर शर्त यह है कि दंड मिलना चाहिए स्टेट के कानून से, सेंटर के कानून से अगर दंड मिला है किसी तो वहाँ पर ये शक्तियाँ काम नहीं करेंगी, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पर हमने न्यायिक शक्तियों की बात की और वित्तीय शक्तियों की बात की कि जो आपका इकोनॉमिक सर्वे आता है वो राष्ट्रपति और सॉरी राज्यपाल के द्वारा ही रखाया जाता है आर्टिकल दो सौ दो में। धन विधेयक और वित्त विधेयक जो होते हैं वो इनकी परमिशन से पहले लेकर बाद में विधानसभा में रखे जाते हैं। और गवर्नर जो होते हैं वो राज्य वित्त आयोग जो है हमारा, वो जो ग्रामीण स्वशासन जैसे पंचायत स्तर का शासन है और नगरीय स्वशासन जो नगरपालिका स्तर का शासन है, वहाँ पर जो भी फंड को देना है उन सभी बातों को गवर्नर विधानसभा के समक्ष रखाता है। तो ये थी यहाँ पे शक्तियाँ। फिर इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये ध्यान रखिएगा कि जब भी विधानसभा से कोई भी विधेयक गवर्नर के पास जाता है तो गवर्नर साइन करके उसे कानून का रूप दे देते हैं। पर कई बार क्या होता है, गवर्नर को लगता है कि ये जो विधेयक है इसे राष्ट्रपति के पास विचार के लिए भेजे जाने चाहिए, और ये होती हैं पांच तरह की कंडीशंस जब राज्यपाल इन विधेयकों को राष्ट्रपति के पास भेजता है। पहला है जहाँ पे हाई कोर्ट से संबंधित प्रावधान हो शक्तियों को कम करने से, संविधान के उपबंधों में कोई छेड़छाड़ की जा रही हो, नीति निदेशक तत्वों से कोई छेड़छाड़ की जा रही हो, राष्ट्रीय महत्व का कोई विषय पास करने जा रही हो विधानसभा, या आर्टिकल 21 में जो संपत्ति के अधिकार है उससे कोई छेड़छाड़ की जा रही हो, इन पांचों मामलों में प्रेसिडेंट के लिए ये विधेयक आरक्षित हो जाते हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पे ये राज्यपाल को अधिकार है कि वो साइन ना करे और इन्हें सुरक्षित रख ले। इसके अलावा यहाँ पे राज्यपाल को अगर हमारे राज्य में अगर मान लीजिए कि एंग्लो indian लोग होते, ठीक है, एंग्लो indian लोग होते तो अगर उनका पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं आता, एक भी एमएलए चुन के नहीं आता, तो यहाँ पे राज्यपाल को ये शक्ति है आर्टिकल 333 में कि वो एक व्यक्ति को नॉमिनेट कर सकते हैं बिना चुनाव के। ठीक है, और आर्टिकल 213 में इनकी अध्यादेश जारी करने संबंधी शक्तियाँ हैं। तो ये जो आर्टिकल हैं ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इनको ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पे अध्यादेश जारी करने की जो शक्तियां हैं प्रेसिडेंट और गवर्नर की, उसमें क्या अंतर होता है। तो देखिए, जब प्रेसिडेंट अध्यादेश जारी करता है तो उस स्थिति में करता है जब राज्यसभा या लोकसभा या दोनों में से कोई भी एक भी सदन नहीं चल रहा हो। ठीक है, क्योंकि संसद का जो कानून होता है वो दोनों सदनों में पास होना ज़रूरी है, उसके बाद राष्ट्रपति के साइन होते हैं। तो अगर एक भी सदन नहीं चल रहा तो कानून नहीं बन पाएगा, तब यहाँ पे प्रेसिडेंट अपना तो यहाँ पर प्रेसिडेंट अपना अध्यादेश जारी कर सकते हैं। सॉरी, बीच में आवाज़ कट गई थी। इसके बाद यहाँ पे देखिए विधानसभा में भी इसी तरह की शक्तियाँ हैं कि अगर विधानसभा का सत्र नहीं चल रहा हो और कानून की ज़रूरत हो तो यहाँ पे गवर्नर अध्यादेश जारी कर सकते हैं। तो ये कंडीशन ध्यान रखिएगा, यहाँ पे दोनों या दोनों में से कोई एक नहीं चल रहा हो तो भी यहाँ केवल विधानसभा। अगर देखिए हमारे यहाँ विधान परिषद होती भी तो विधान परिषद का कानून निर्माण में कोई महत्व नहीं है, तो उसका सत्र चल रहा हो या नहीं चल रहा हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अध्यादेश जो जारी होता है उसका जो प्रभाव है वो अधिनियम के बराबर ही होता है, कानून के बराबर ही होता है। ठीक है ना, किसी भी तरह से वो उससे कमतर नहीं होता है, सेम एज यहाँ पे स्टेट में है ये। अध्यादेश जारी करने के बाद यहाँ पे प्रेसिडेंट या गवर्नर इसे कभी भी रिवोक कर सकते हैं, वापस ले सकते हैं। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसके बाद क्या होता है कि मान लीजिए अध्यादेश जारी कर दिया गया, ठीक है, अब इसकी वैलिडिटी कब तक चलेगी? तो इसकी वैलिडिटी देखिए तब तक चलेगी जब तक लोकसभा या राज्यसभा सेंटर में तो, और यहाँ स्टेट में विधानसभा, इसका सत्र प्रारंभ हो जाए तो पहले तो प्रारंभ होना ज़रूरी है, और प्रारंभ होने के बाद छः सप्ताह तक का टाइम है।
लोकसभा, राज्यसभा और इधर विधानसभा के पास कि ये इस प्रस्ताव को आगे बढ़ा के कानूनी रूप दे दे पूरे नियमों के हिसाब से, या फिर इसे समाप्त कर दे, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। चलिए, ये है इनके अध्यादेश संबंधी शक्तियों में अंतर, जहाँ से क्वेश्चन आपके ras मेंस में पूछा गया था। अगली बात करते हैं कि राज्यपाल की स्वयं विवेक से संबंधित शक्तियाँ, क्योंकि हमने अभी राज्यपाल के बारे में पढ़ा कि राज्यपाल की जो कार्यकारी शक्तियाँ हैं तो वो सारी कार्यकारी शक्तियाँ इसी बेस पे काम करती हैं कि वो मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद की सलाह पे काम करता है, नियुक्ति भी उनके हिसाब से करता है, ठीक है। विधानसभा का सत्र बुलाना हो तो भी वो मुख्यमंत्री से कंसल्ट करते हैं, तो वो सारी पावर कंसल्ट करने के बाद आती है। पर यहाँ पर संविधान में और परिस्थितियों से कुछ ऐसी शक्तियाँ राज्यपाल को प्राप्त हो जाती है जिसमें वो किसी की भी सलाह मानने को बाध्य नहीं है, और ये कहलाती है राज्यपाल की स्वविवेक शक्तियाँ। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूछा जा सकता है। आर्टिकल 163(1 में इन शक्तियों का वर्णन है। ये शक्तियाँ देखिए, एक तो है संविधान में जो बताई गई हैं, और एक कुछ परिस्थितियाँ ऐसी हो जाती हैं कि ये अपने आप शक्तियाँ राज्यपाल के पास आ जाती है। तो संविधान में कौन कौन सी शक्तियाँ बताई हैं, इनको देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, तो पहली बात ये होती है कि प्रेसिडेंट जब राज्यपाल को नियुक्त करता है किसी स्टेट में, ठीक है, तब तो वहाँ पे वो मंत्रिपरिषद की सलाह के हिसाब से काम करेगा। परंतु जब वो राज्यपाल को किसी केंद्र शासित प्रदेश में नियुक्त करता है, जैसे दिल्ली या पौंडीचेरी या इस तरह से दमन दीव, तो वहाँ पर वो एक तो राज्यपाल नहीं कहलाता है, वहाँ पे वो प्रशासक कहलाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और वहाँ पर वो जैसे दिल्ली पांडिचेरी की हम बात करें तो वो वहाँ पे जो मंत्रिपरिषद है उनकी सलाह मानने को बाध्य नहीं है, वो अपने स्वविवेक के हिसाब से वहाँ पे काम करेगा। तो यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेशों में एक्स्ट्रा पावर है राज्यपाल के पद पे, जिसे प्रशासक कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। तो पहली शक्ति आर्टिकल 239 में इसके बारे में लिखा हुआ है। दूसरी शक्ति ये है कि मान लीजिए राजस्थान स्टेट है या कोई भी स्टेट है, वहाँ गवर्नर है, ठीक है, और वहाँ पर क्या हो रहा है कि जो मंत्रिपरिषद है और सीएम है, ये यहाँ पर संविधान के हिसाब से शासन नहीं चला पा रही हैं, ठीक है, संविधान के नियमों के हिसाब से। तो यहाँ पर इसकी सूचना गवर्नर के द्वारा प्रेसिडेंट को दी जाएगी और प्रेसिडेंट वहाँ पे आपातकाल घोषित कर देगा आर्टिकल 356 के तहत। और इसके बाद ये जो सीएम और मिनिस्ट्री ऑफ काउंसिल या मंत्रिपरिषद की शक्तियाँ हैं, ये ट्रांसफ़र हो जाएंगी प्रेसिडेंट को। इसमें ये ध्यान रखिएगा कि ये शक्तियाँ प्रेसिडेंट को ट्रांसफ़र होंगी, ना कि राज्यपाल को। फिर प्रेसिडेंट इन शक्तियों को राज्यपाल को ट्रांसफ़र कर देगा और गवर्नर एज ए एजेंट काम करेगा प्रेसिडेंट के उस राज्य में शासन संभालने के लिए। तो यहाँ पे भी गवर्नर की शक्तियाँ किसी की सलाह पर डिपेंड नहीं करती हैं, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए, यह है आर्टिकल 356। इसके बाद है आर्टिकल 200। आर्टिकल 200 कहता है जब विधानसभा कोई भी विधेयक, मान लीजिए राजस्थान की सरकार है और कोई ऐसा विधेयक पास करके यहाँ पे भेज रही है सरकार को कि जहाँ पे तो यहाँ पे तीसरा आर्टिकल 200 ये कहता है कि अगर विधानसभा कोई ऐसा कानून ला रही है और उसे पारित करके गवर्नर को भेज रही है, तो गवर्नर को लगता है कि यही ये कानून सीधे साइन करने लायक नहीं है, प्रेसिडेंट से विचार करना आवश्यक है, तो यहाँ पे गवर्नर इनके विचार के लिए इन्हें सुरक्षित रख सकता है। ये कहता है आर्टिकल 200। अभी हमने इसके लिए पांच कंडीशन देखी थी पिछले पेज पे, ठीक है। तो ये है संविधान प्रदत्त तीन शक्तियाँ जहाँ पे राज्यपाल को पावर है कि वो किसी की सलाह के बिना स्वयं कार्य कर सकता है, ठीक है। दूसरा देखिए पार्ट इसका है कि कुछ बार परिस्थितियां ऐसी हो जाती है जहाँ पे संविधान में तो क्लियर नहीं लिखा, पर यहाँ पे परिस्थितियों से अपने आप राज्यपाल पावरफुल हो जाता है। कैसे होती है ये शक्तियाँ? देखिए पहले ही कंडीशन तब हो कि मान लीजिए चुनाव हुए हैं, चुनाव हुए हैं तो यहाँ पे सीएम चुना जाता है, और सीएम कौन चुना जाता है? जिसे यहाँ पे बहुमत प्राप्त होता है, ऐसी पार्टी जिसे मेजोरिटी प्राप्त है, उसका जो नेता है वो सीएम बनता है। जान पर अगर चुनाव में किसी को भी स्पष्ट बहुमत ना मिले तो उस कंडीशन में यहाँ पे राज्यपाल को लगता है कि इस व्यक्ति को पार्टियाँ सपोर्ट करेंगी, बहुदलीय पार्टियाँ, तो वो उसे सीएम नियुक्त कर सकते हैं और उसे कह सकते हैं कि आप यहाँ पर एक महीने में अपने विधायकों को लाइए, ठीक है। तो इस तरह की शक्तियाँ अपने आप वहाँ पे फिर राज्यपाल के पास आ जाती है। दूसरी बात है मंत्रिपरिषद से संबंधित, ठीक है। मान लीजिए कि मंत्रिपरिषद बनाई गई है, हालांकि सीएम ने जिस जिसको कहा है राज्यपाल ने उसको मंत्री अपॉइंट कर दिया है क्योंकि वो सलाह पे काम करता है, तो जो भी एमएलए हैं, जो भी हैं यहाँ पे मंत्री हैं, तो वो खुद अगर भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाएँ, सीएम खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हो जाए, या जो वर्तमान सरकार है उसके खिलाफ विधानसभा में अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए, मतलब अविश्वास प्रस्ताव का मतलब होता है कि विश्वास नहीं रहा सरकार पे, तो वहाँ पे पूरे मंत्रिमंडल को त्याग पत्र देना पड़ता है। तो ये जो सारी पावर जब इस तरह की स्थितियाँ हो जाती है तब ये जो सारी पावर है यहाँ पे राज्यपाल के पास आ जाती है, ठीक है। तो इसे कहते हैं परिस्थितिजन्य पावर, ठीक है। तीसरी बात, मान लीजिए कि यहाँ सीएम है, सीएम खुद भ्रष्टाचार में दोषी है और उनको लग रहा है कि अगर उन्होंने विधानसभा सत्र बुलाया तो वहाँ पे जो बाकी सर पार्टी के एमएलए हैं वो अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं और पारित हो जाएगा, तो वो विधानसभा सत्र ही ना बुलाए, ठीक है। तो ऐसा तो उनके खिलाफ कभी अविश्वास प्रस्ताव ही पारित नहीं होगा। तो ऐसी कंडीशन हो जाती है तो गवर्नर यहाँ पर खुद विधानसभा सत्र बुला सकते हैं जिसमें उन्हें सीएम की परमिशन की या सलाह की आवश्यकता नहीं है। तो ये भी है जो शक्तियाँ परिस्थितियों से उत्पन्न होती हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए इसके बाद हम बात करते हैं प्रेसिडेंट और गवर्नर की वो शक्तियाँ जो एक साधारण विधेयक के संबंध में इन्हें प्राप्त होती हैं ये, ठीक है। अब देखिए विधेयक दो तरह के होते हैं, साधारण विधेयक होता है और एक वित्त विधेयक होता है, धन विधेयक होता है। तो इनमें वैसे अंतर हम आपको बाद में बताऊंगा, अभी तो इतना ध्यान रखिए। वित्त विधेयक वो होते हैं जिनमें कोई नया टैक्स लगाना हो या टैक्स को रिवोक करना हो, ठीक है, संचित निधि से कोई व्यय करना हो, तो वो सारे वित्त विधेयक की कैटेगरी में आते हैं। और बाकी जो सामान्य कानून बनाने का प्रावधान है वो साधारण विधेयक होते हैं।
साधारण विधेयक देखिए क्या होता है, गवर्नर और प्रेसिडेंट की शक्तियों में क्या अंतर है, ध्यान से समझिएगा, इंपॉर्टेंट पार्ट है एमसीक्यू के लिए खासकर। यहाँ पे देखिए राज्यसभा या लोकसभा दोनों के द्वारा जब कोई विधेयक पारित कर दिया जाता है सेपरेट, ठीक है, तो वो प्रेसिडेंट के पास जाता है साइन होने के लिए, ठीक है, तब तक वो कानून नहीं बन सकता। प्रेसिडेंट के पास जाता है तो प्रेसिडेंट के पास चार ऑप्शन है। यहाँ पे वो उस विधेयक को स्वीकृति दे दे, साइन कर दे, स्वीकृति दे देंगे तो वो कानून बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। पर यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है कि स्वीकृति रोक ली जाए। अब जब ये स्वीकृति रोक ली जाएगी तब ये कानून नहीं बन पाएगा और वो अधिनियम वहीं पे समाप्त, वो विधेयक वहीं पे समाप्त हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन है विधेयक आया और यहाँ पे राष्ट्रपति को लगता है कि इसमें कोई कमी है तो इसे क्यों ना पुनर्विचार के लिए वापस लौटा दिया जाए, तो इस पर पुनर्विचार के लिए यहाँ पे लौटा दिया जाएगा। और जब लौटा दिया जाएगा तो ये लोकसभा राज्यसभा से अगर पारित होकर वापस आ गया तो यहाँ पे फिर प्रेसिडेंट को साइन करने ही पड़ेंगे, ठीक है, ये फिर कंपल्शन हो जाएगा उसके लिए, फिर वो ना तो रोक सकते हैं, ठीक है, ना इसको किसी भी तरह से टाल नहीं सकते। यहाँ पे कंपल्शन है फिर साइन का, अगर पुनर्विचार के लिए लौटाया और वापस आ गया तो, ठीक है। चौथा देखिए यहाँ पे विकल्प क्या होता है कि अभी हमने बात की आर्टिकल 200 की, तो आर्टिकल 200 में पढ़ा कि अगर विधानसभा के द्वारा कोई ऐसा प्रस्ताव पारित करके गवर्नर को भेजा जा रहा है जो लगता है गवर्नर को कि प्रेसिडेंट को भेजा जाना चाहिए, तो वो अगर प्रेसिडेंट को भेज देते हैं, स्टेट से आता है, तो प्रेसिडेंट के पास क्या पावर है उसके लिए, वो साइन कर लें या फिर उसे रोक दें। ये सेम ऑप्शन चल रहे हैं इस तरह से। और तीसरा यहाँ पर वो यहाँ पे छः मंथ की अवधि इसको दें पुनर्विचार करने के लिए, ठीक है। और छः मंथ की अवधि के बाद अगर वो वापस आ जाता है पुनर्विचार के बाद, तो वहाँ पे वो साइन करें या नहीं करें तब भी प्रेसिडेंट की ही मर्जी है। यहाँ पर कंपल्शन नहीं है जैसे कि लोकसभा और राज्यसभा के विधेयक के संदर्भ में था, ठीक है, साइन कर दिया, रोक लिया और पुनर्विचार के लिए दिया, तो छः महीने में अगर वो आ जाता है तो वापस यहाँ पर राष्ट्रपति स्वतंत्र है कि वो इस पर साइन करे या ना करे, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट बात है। चलिए फिर बात करते हैं गवर्नर के पास क्या शक्तियाँ हैं। देखिए सेम ही शक्तियाँ हैं, कोई भी अगर विधानसभा से पास होकर आएगा विधेयक तो या तो साइन कर दो या रोक लो या पुनर्विचार के लिए लौटा दो। पुनर्विचार के लिए लौटाओगे और वापस आएगा तो साइन करना कंपल्शन है, यहाँ अब इनको कंपल्शन है, ठीक है, साइन करना ही पड़ेगा। और चौथा है कि इसे राष्ट्रपति के लिए विचारार्थक रख लो आर्टिकल 200 जो हमने अभी यहाँ पे देख लिया, ठीक है। तो एक्चुअल में ये साधारण विधेयक के संदर्भ में ये हैं यहाँ पर प्रेसिडेंट और गवर्नर की वीटो पावर, इसे वीटो पावर भी आप कह सकते हो, ठीक है, इसको यहाँ पे ध्यान रखिएगा।
चलिए वित्त विधेयक के संदर्भ में बात देख लेते हैं। वित्त विधेयक क्या होता है कि जहाँ पे कोई टैक्स लगाना हो, रिवोक करना हो या संचित निधि से कोई व्यय करना हो सरकार को, तो यहाँ पे देखिए क्या होगा कि यहाँ पर वित्त विधेयक की खास बात होती है। ये साधारण विधेयक तो क्या होता है कि पहले तो किसी भी सदन में आप रख दो, वित्त विधेयक में खास बात होती है कि पहले प्रेसिडेंट से अनुमति लो या राज्य में गवर्नर से अनुमति लो, फिर इसको आप उस वहाँ के राज्य के मंडल में रखो, सेंटर में लोकसभा में, यहाँ पे विधानसभा में, ठीक। फिर यहाँ पर ये रखा जाएगा, अनुमति ली जाएगी, साइन के लिए भेजा जाएगा प्रेसिडेंट को। साइन या तो प्रेसिडेंट कर दे या साइन प्रेसिडेंट ना करे, ठीक है, रोक ले इसको। ये दो ही ऑप्शन है यहाँ पर वित्त विधेयक के संदर्भ में। यहाँ तीसरा ऑप्शन नहीं है पुनर्विचार का। पुनर्विचार का ऑप्शन इसलिए नहीं है क्योंकि पहले ही यहाँ पर अनुमति से पेश किया गया है, इसलिए पुनर्विचार इस पर नहीं हो सकता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसी तरह से गवर्नर के पास पावर है, तो जो कोई भी धन विधेयक, वित्त विधेयक विधानसभा से गवर्नर के पास आएगा तो साइन कर लो या रोक लो, ठीक है। तो यहाँ पर भी पुनर्विचार का ऑप्शन नहीं दिया जाता है, ठीक है, इन चीज़ों को ध्यान रखना है। चलिए, तो ये है आपके पास प्रेसिडेंट और गवर्नर की पावर में अंतर, साधारण विधेयक, वित्त विधेयक और अध्यादेश के संबंध में। चौथा अंतर है क्षमादान के संदर्भ में। क्षमादान के संदर्भ में देखिए क्या अंतर है कि यहाँ पर मान लीजिए प्रेसिडेंट को क्षमा करने का अधिकार है, अगर कोई सेंट्रल लॉ हो, केंद्रीय कानून हो, उसके तहत किसी व्यक्ति को सज़ा मिल गई हो, तो उस सज़ा में वो क्षमा, विराम, परिहार और लघुकरण की शक्ति उसे प्राप्त है। ये शक्तियाँ होती क्या है, इसको मैं प्रेसिडेंट वाले टॉपिक में आपको अलग से समझाऊंगा। यहाँ पे हम बात जो चूँकि गवर्नर की कर रहे हैं तो गवर्नर के बारे में ध्यान रखिएगा कि अगर सेंटर के नियम से, अगर केंद्र के किसी नियम से किसी व्यक्ति को सज़ा हुई हो तो वहाँ पे कोई पावर नहीं है गवर्नर को। केवल राज्य के कानून से अगर किसी को सज़ा प्राप्त हुई हो तभी वो उसे क्षमा या स्थगित कर सकते हैं। पहली बात तो ये। दूसरी बात, मान लीजिए किसी को मृत्युदंड मिल गया, तो मृत्युदंड के मामले में प्रेसिडेंट उसकी क्षमा कर सकता है या उसकी सज़ा को कम कर सकता है, मतलब आजीवन कारावास में बदलते। ये शक्ति केवल प्रेसिडेंट को है, ठीक है। पर अगर यहाँ पर स्टेट में, अगर इस राज्य के कानून के अंतर्गत भी उसे मृत्युदंड मिला है तो भी गवर्नर क्षमा नहीं कर सकता, वो उसे प्रेसिडेंट के पास भेजेगा और प्रेसिडेंट फिर उसमें आगे अपनी शक्तियों का प्रयोग करेंगे, ठीक है। दूसरा अंतर। तीसरा अंतर, मान लीजिए कोर्ट मार्शल हो गया सैनिक कोर्ट में किसी का, ठीक है, तो वहाँ पर जो शक्तियाँ हैं क्षमा से संबंधित वो केवल प्रेसिडेंट को है, यहाँ पे गवर्नर को कोई शक्ति नहीं है। तो ये अंतर है क्षमादान से संबंधित।
फिर बात करते हैं राजस्थान स्पेशल। अब देखिए राजस्थान के जो राज्यपाल हैं वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए इसमें देखिए पहली बात, हमने राजस्थान में इतिहास में एकीकरण पढ़ रहे हैं तो एकीकरण में हमने राजप्रमुख का पद पढ़ा। तो देखिए राजस्थान में जो राजप्रमुख थे, जो हम ऐसे कह सकते हैं कि राजस्थान शब्द जब से अस्तित्व में आ रहा है, वहाँ पे जब राजस्थान के राजप्रमुख बन रहे हैं तो वो बन रहे हैं तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को, ठीक है। सवाई मानसिंह या मानसिंह सेकंड जो रहते हैं एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक। तो इन्हें ऐसे भी कह सकते हैं कि ये राजस्थान के फर्स्ट या अंतिम या एकमात्र राजप्रमुख हैं, ठीक है। दूसरी बात, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को यहाँ पे राजप्रमुख का पद समाप्त, राज्यपाल का पद आ जाता है और पहले राज्यपाल बनते हैं गुरमुख निहाल सिंह, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इसके बाद ये एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो ras में पूछा भी गया और पूछे जाने के चांस भी रहते हैं राष्ट्रपति शासन से संबंधित। यहाँ पर देखिए कि राज्य में जब जब राष्ट्रपति शासन लगा है तब यहाँ पे राज्यपाल कौन रहे हैं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए जो पहला राष्ट्रपति शासन लगा वो तेरह मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ, ठीक है। इस अवधि में यहाँ पे दो राज्यपाल रहे, संपूर्णानंद और हुकुम सिंह। कारण क्या था राष्ट्रपति शासन का कि चुनाव में किसी को बहुमत नहीं मिला। याद करने की ट्रिक होगी, संपूर्ण हुक्म नहीं मिला, संपूर्ण बहुमत नहीं मिला, ठीक है। सिक्सटी सेवन की बात है, सिक्सटी सेवन में पूरे देश में ऐसी स्थिति थी यहाँ पे, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर दूसरी बार जो राष्ट्रपति शासन लगा वो नाइनटीन सेवेंटी सेवन, दस साल बाद, ठीक है, उनतीस अप्रैल से बाईस जून। यहाँ पे जो राज्यपाल रहे उस समय वो रहे विजयपाल त्यागी और रघुकुल तिलक, ठीक है। तो विजय तिलक कह सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हरदेश जोशी की सरकार थी और वो बहुमत साबित नहीं कर पाई, ठीक है, इसलिए यहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा। तो कह सकते हो विजय तिलक नहीं लग पाया। तो इस तरह से आपको दोनों नाम याद रहेंगे, पहला संपूर्ण हुक्म नहीं मिला, दूसरा विजय तिलक नहीं लगा, तीसरा आपातकाल लगा नाइनटीन एट्टी सोलह फेब से यहाँ पे छः जून तक। इसमें भी रघुकुल तिलक ही यहाँ पे राज्यपाल थे और कारण था कि भैरव सिंह शेखावत की जो सरकार थी वो बहुमत सिद्ध नहीं कर पाई, इसलिए इन्हें बर्खास्त कर दिया गया था, ठीक है। तो यहाँ भी विजय तिलक नहीं लग पाया, सिर्फ तिलक कह दीजिएगा, विजय तो नहीं रहे यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद नाइनटीन नाइन्टी टू में लगता है राष्ट्रपति शासन, कारण रहता है कि यही कि विधानसभा में बहुमत सिद्ध नहीं कर पाई वापस भैरव सिंह शेखावत की सरकार। और इस समय जो राज्यपाल रहते हैं पंद्रह दिसंबर से, ठीक है, तो वो रहते हैं यहाँ पे, सॉरी ये तिरानवे है, पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से चार दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे तक एम चेन्ना रेड्डी बलीराम भगत। तो रेड्डी भगत, इस तरह से आप ट्रिक बना के याद कर सकते हो। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ras के एग्जाम में पूछी जाती है। राजस्थान के स्पेशल रेफरेंस में जब राज्यपाल को पढ़ोगे तब पूछने के लिए यही है वैसे देखा जाए तो, बाकी तो चीज़ें फिर कॉमन हो जाती हैं सभी स्टेट्स के लिए, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। और अगली बात करते हैं कि यहाँ पे जो पहले राज्यपाल थे जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी वो थे यहाँ पे राज्यपाल दरबारा सिंह, ठीक है। तेईस मई उन्नीस सौ अट्ठानवे को उनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई थी। इसके बाद हालांकि निर्मल चंद जैन थे, उनकी भी मृत्यु हो गई, एस के सिंह थे, श्रीमती प्रतिभा राव थी। तो ये सभी राज्यपाल जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई, चार, ठीक है। संख्या भी याद रख लीजिएगा, कभी कथन कारण में पूछ लिया जाता है इस तरह की चीज़ों को। तो ये था आपका राज्यपाल वाला टॉपिक। चलिए अगली बात करते हैं यहाँ पे सीएम वाले टॉपिक की, चीफ मिनिस्टर, ठीक है। अब चीफ मिनिस्टर के टॉपिक से क्या क्या देखिए क्वेश्चन आ सकते हैं। तो यहाँ पर मुख्यमंत्री की किस तरह से नियुक्ति होती है, ठीक है, राज्यपाल के इसमें विवेकाधिकार क्या है नियुक्ति के समय, ठीक है, मुख्यमंत्री की कार्य और शक्तियाँ क्या हैं, और राज्य स्थान के संदर्भ में कौन-कौन से मुख्यमंत्री रहे, निर्वाचित, नियुक्त, मनोनीत, ठीक है। तो इन सब की बातें हम करेंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक थैंक यू।